केलांचन टाइम्स हर खबर बर हमारी नज़र नमस्काप मैं नैनी मिश्रा आप देख रहें केलांचन टाइम्स बढ़ते हैं और देखते हैं भागलपूर की बड़ी खबरें भागलपूर में बाइपास पर हंगामा करने के आरोप में छात्रे नेता कुष पांडे समित 9 नामजद और 20-25 आग्यात के विरूद मावलदर भागलपूर के लोधिपूर थाना शेत्र में विगत पांच फरवरी को देर रात तक बाइपास पर आवागमन वाधित करने और हंगामा करने के मामले में 9 नामजद और 20-25 आग्यात लोगों के विरूद प्रात्मी की दर्ज कराई गई है वही लोधिपूर थाना में पिछले 8 फरवरी को गोराडी के अंचला धीकारी नविन भूशन ने आप्रात्मी के दर्ज करवाई है अपने शिकायत में अंचलाधिकारी नवीन भूशन ने कहा है कि विगत पांच फरवरी को लोधिपूर थाना छेत्र के बाइपास रोड के किनारे बाइपास टी ओपी छेत्र के बैजनी इनिवासी विभाष चंद्र मिस्रा के पूत्र आशिश कुमार मिस्रा उर्फ मिलते ही लोधिपूर के पुलीस मृतक और घायल को अस्पताल पहुंचा कर अनुसंधार में जुटी हुई थी अंचलाधिकारी नवीन भूशन की माने तो हंगामे की वज़े से बाइपास परवाहनों की लंबी कतार लग गई है और यहाद तक कि इस दोरान एम्बूलेंस में मरीज भी तडप रहा था नवीन भूसन ने कहा कि SDM, SBP, विधी, ब्योस्था और उन्होंने खुद कई बार इन लोगों को जाम खत्म करवाने के लिए समझाये लेकिन ये लोग सुनने को त्यार नहीं थे अपर पी लमा जाम लग गया था, इसमें जनता को पबलीक को काफी इंकर्मिनियंस हुआ है और पुलीस को भी इनों संधान से 6 घंटे तक बाधित किया गया, इसके लिए अनों निर्फायर करेंगे, उन्हों फुटेज बनाया गया, उन्हों को चिन्हीत कर रहे है और उन बागलपूर प्रखण महेश्रा मोंज अंतरगत और नहीं असी मुंगेर मिरजा चौकी रोड पर जमीन मालिकों ने काम पर रोक लगाधिया है जमीन मालिकों का कहना है कि रजिस्टर दो में हमारे नाम से जमीन है लेकिन विभाग के लापरवाही के कारण हमारे पिता जम्रीत है उनके नाम से प्रचान निर्गत कर दिया गया है और बिना जमीन के राशी भुकतान की जबरन विभाग द्वारा हमारी जमीन जब्त कर दि गई है उन लोगों कहना है कि अंचल पदादिकारी पीरपैर्टी यों विभाके लापरवाही के कारम्रीत व्यक्ति के नाम से पंचांड निर्गत कर दिया गया है बौके पर मौझुदा अंचलादिकारी पीरपैर्टी ने बताए कि यह मामला हवाई छेतर कर नहीं है फोरलेन रोड में काम करने वाले आयर रोड जीजनी पदादिकारी वी मलकुमाने बताए कि किसान गलत कर रहें इन लोगों को पैसा बहुत जल्द मिलेगा जमिन मालिक ने उपस्थित राजशपांडे, मुकेशपांडे, सत्यनरायन, ओजावी जेपी नेता, अशोक सम्राट, मनोजपांडे, मनीशपांडे वा, अन्य ग्रामिन उपस्थित रहें सर अभी हम परेश से से जान अखबार से, अभी सर फोर लाइन वाले हम गयत मिर्जाचो के वाले हम सर, रोक हुआ है, जमीन मालिक सब रोका आया, क्या बलना चाहते है सर? अभी जो रोका गया सर गरामिनों दुवारा, किस कारण से रोका गया सर? अभी जो अभी जो आप गये तो महा क्या हुआ सर? कोई अख़व है आप तो काम करने शर किनके आदस पर आप काम करने है, Esse heeft लोका इंजाम है, सर की बिना फीमेंट की आप लोग काम कर रहा है यह जो नहीं है जी Aarim mica काम कर रहे हैं सभसे बात्शित कर के उतके तो यह लग वोल रहया है सर की नहीं पेमेंट हम लोगों को नहीं मिला है बिना हम लोग बताए काम कर रहे है यह पे पेमेंट जे उसमर्थ बागलपूर डेली वे आने जाने में लेकिन 2029 में युद्वे नहीं पर दिली आ जमा करने के बद उसके विरीचिंग भी नहीं है उसके बाद परमेंट नहीं वा और हमार खेत में गाड़ी चल गई जो भी पिवेंट है सबका पिवेंट प्रोसस में है और दो-चार दिन में जहें दस दिन में महाई सराम लेक आपकी पिवेंट हो रहा है अगले बार अमीद सर आये थे तो हम लोग का बगीचा कटाव कहें कि 25 जनवरी को रुपरमेंट हो जाएगा अभी तक उसका नहीं हुआ हम आगे कैसे अपने खेत में करवाई करने दे हैं कि हमारा अगला पैसा मिलेगा की नहीं मिलेगा इस अभी जो काम रुका है पैमेंट होने के बाद होगा काम की अभी काम होगा चलो होगा नए अभी काम देचा लोगा कि सबसे बातके मिलेहां कि हमेख को पूर्न करने की कोशिश करेंगे के वही कोत वाली थाना च्षिद्र अंदरग खलिफभ辦法 बाग में शराब की खरीद विक्री मामले में पुलीस ने एक युवग को गिरफतार किया है भावरपुर के कोतवाली थाना शेत्र अंतरगत खलिफा बाग से गुर्वार को शराब की खरीद विक्री मामले में पुलीस ने एक युवग को गिरफतार कर लिया है दरसर मामला श को एक साजिस के तहट BACK गुए उस पर लगाय गए आरूप बेब़ुनियाद है परिजनों के शराप की बोतल और गयरसी और के ग Dubai से पुलीस ने पूस्ताराइब किया वही पुश्त बिशाम कि पौत Franc । सिन्ग किसी और की बताई जा रहे हैं जिसे पुलीस ने उसके घर से बरामत की है य Çशो सराग की होंडी लिवी करता था जिसको ले कर वह दोबार जेल भी गया जा चुका है वही पर जनों का यह कहना है कि कोटवाली पुलिस द्वारा मामले कई सुनाएं नहीं की जा रही है तो मेरा भगिना आया घर भरते ही था दो व्यक्ति आया दो व्यक्ति आया और वोला उसको जबरन दोने तब से पकर लिया एक ने बंदूख निकाला तुमको चलना हम बोले तक फिर जब हम लोग निकले बीच के लिए तो हम लोग निकले हम बोले क्या बात है हम लोग को दख्का देने लगा तुम लोग हटो तुम लोग हटो लेशा लगा दा रहा हम नहीं पचानती हो हम लोग मतला अथी को आई डिकाई तर्व पुलिस वला मोला कि से नहीं इसके पास इसका वारिया पुलीस क्यों पकड़ के ले गए क्या बात था कि लोग मतलब दारू रखा हुए कि क्या रखा हुआ पता नहीं हम लोग के पास नहीं मिला जबर्दस्टी उनको आ रहे ले गया है दो दोकान तीन दोकान बाद क्या परिसानी क्या हुई है यह बता अभी मेरे भाल को जबरन बिना मतलब का पुलीस प्रशासन उठा के ले गए गया है दारू के धंदे में उन्होंने बोला कि दारू का धंदा करता है और जूट का उठा के ले गया है दोकान के बाद बंद हम लोंके घर के पंशन है आज गेस्ट आने वाले हैं सब जानता है इसलिए जान के करा जा पहले हैं उपाइक क्या लग रहा है कौन फसा रहा है कि वह रखो लोग कर रहे विवाद है कि मेरे मेरा घर सारा लोग ले ले-दो फए बर जया उसको कोई फर्क ने पड़ता है बस इसको हम लोंका संपती से मतलब है निया रदी का सारह संपती गाउओं का भों ले चुकि यह संपत्ति को लेके क्या कभी आप लोगों में विवाद भी हुआ है। वहीं फैक्टरी से इस्पृट जप्त मामले में संचालक प्रमोद पोद्दार को कोट में पेश किया लिया। स्पृट के कागजाद पुलिस मागे इधर डॉक्टर का कहना है कि स्पृट का सारा बील उनके पास है। लेकिन विभाग को कुछ समय देना होगा तभी कागजाद दिखा पाएगा। उधर पुलिस प्रमोद पोद्दार को गिरफतार कर आज कोट में पेश कर दिया है। एक्साइज इंस्पेक्टर चंदनकुमार ने की 100 लीटर स्पृट ब्रामत की है। हभीपूर पर एक परिवार पिछले 10 महें से बेटी की तलाश कर रही है थानी की चक्र। भागलपूर में हभीपूर का एक परिवार पिछले 10 महिनों से अपने बेटे की तलाश में थाने से लेकर पुलीस के आला अधिकारियों के दफ्तर का चकर काड़ रहा है पिडित परिवार के दर्द का अंदाजा आप इसी से लगा सकते कि उन्होंने एसपी से लेकर डियाईजी तक इनकी शिकायत की लेकिन आरोपियों की ग्रफतारी नहीं हो पाई हरत की बात यह है के अस्थाने थाने की पुलीस उल्टे पीडित परिवास से ही युवक का पता लगा कर सूशना देने की कह रही है गुरवार को मदद के लिए युवक की नानी और बहन ने एस पी से गुहार लगाई है युवक की बहर ने बताय के पिछले वर्ष राजा मेरे भाई को घर से बुला कर ले गया जिसके बाद वह लोटकर नहीं आया राजा के साथ अने सहयोगी भी थी जिस पर पुलीस कोई कारवाई नहीं कर रही है नानी ने कतार भाउ से फुलीस से अपनी लापता नाती के बरामदगी की गुहार लगाई है गार लगे अठीशन भी करता है और अधिशनक थाहां आप लोगार आपको खेलए निकालि यही जिया आपकी में अब की सताथ मीकौटी गया रहांकर वहां रामदग्साय के वहाय कारवाई नातुसन लागदर अरमद्स को बातल बलाए हम दो वहां से फिर भी हमको लोटा दियो गया, उस टेम लोगड़ॉन लगा हो तो कुछ मेरा काम हो गया, अब आरण होने से, क्या लगता है, शक्त किसी पर है, शक्त क्या है, वह तो चार आदमी का नाम है, तो चारोही आदमी है, वह राजा उसका दोस्त है, उसमी क्रफ्तारी हु नहीं, कुछ भी नहीं, अब रामदी भी कुछ नहीं हुआ बच्चे का, अब तक कुछ पता हमको नहीं चला, मेरे पूरे महले में, सबको पता है, लेकिन सब लोग हमको बोलने से कतराते हैं, आज अस्पी साब के पास आई हैं, क्या कुछ आस्वाशन में लाएंगें, वह कुछ पता हैं, वो जीरो माल में मजदूरी करते हैं, उसर मतानिंगें, इसलिए क्या काम करते हैं, क्या नाम बताया आपने अपने, मेरे अजबन का नाम मोधी, मेरा नाम बीजी सीमा, यह कांड का हुआता, 29-221, अपरी, अपरी, अमको लगता में रनाती नहीं है, मेरे कल आपने, इसलिए मेरे काम करते हैं, जाने मेरे कल लगता है, प्रसासन किसी तरह का कोई प्रफरेट ने करते हैं, कुछ अपर गंशन ने बहुत बोलाएं, बबरगान थाने में, दस वजे, नौ वजे मेरी लड़की, अचनले तनहा चल के लिए, अजब बुलाए थे परवारियम को बोलता है कि तुम्ही पता चला और उन्पोर्वाशन दे. तुम लोग पता चला कि हमको दो. यह दो काम पुलिस का है, वो आपसे पिक्सर कर रहा है. हाँ, हम लोग कहां के हम लोग कहां से दे हैं, बोलिये. हम लोग के सरपिल कादमी नहीं ठा रहे हैं, दिन दे हम से देंशा लेंगे. जा चाते हैं, हम बस जाते हैं, पिमेरे नाती का, कुछ भी दे दे. हम अपने हाँ चातों देखे. सपी साब बोले कि जाच करवाएंगे. हम भागलपूर में सरपंच की पिटाएं मामले में अब तक नहीं हुई कोई कारवाई. भागलपूर में, मधुसुदपूर, ओपिछ छेतर के, गौनावर, बाधरपूर में, दबंगो द्वारा, निस्प, अंबे, पंचात की सरपंच मीरा, देवी की पिटाएं मामले में दोस्यों पर अब कोई कारवाई नहीं हुई है. वहीं दबंगों पर कारवाई तो दूर, पुलीस ने घटना के संबन में दोस्यों से भी अब तक पूछताच की जौरत नहीं समझी है. इन सभी के बीच में अश्चर जनक बात यह है कि दबंगों ने पुलीस से शिकायत करने के कारण पप्पू चौधरी के परिजनों को की सुबा से ही पीटा है. फिर संबन में सरपंज मीरा देवी के पुत्र राजी कुमार ने बताए कि पपू चौधरी घर में नहीं थे, इसी दरान उन्होंने परिजनों को ओपीसी नरेश राम, पवंसी, सुनील राम समेत, कई लोगों ने बुधवार की घटना का फुलीस से शिकायद करने के कारण गालिक लॉच करना शुरू कर दिया. जब इससे भी इन दबंगों का मन नहीं भरा, उन लोगों ने पपू चौधरी के पुत्र समेत अन्य परिजनों की बटाए कर दी. जब कि सरपंज मीरा देवी के नाती रुपेश निस घटना का वीडियो भी बनाया था लेकिन इनकी भनक लगते ही दबंग में वबायत छीन लिया राज्यू कुमार की माने तो कल की घटना के बाद आज पुना उनकी दोहरी करन होने से ये लोग काफी भैबीथ हैं. प्रांतिकारी तिलकामांजी मुर्मु के 273 वे जम दिवस के अउसर पर टीम बियू के प्रशासनिक भवन में हुआ कारेकरम। बोधन में कहा कि तिलकामांजी 1857 का वीद्रोह करने वाला अंग जनपत का पहला वीर सपूत है। सबसे पहले क्रांतिकारे के रूप में उभरता वीर तिलकामान जी के नाम पर 12 जुलाई 1960 में भागलपूर विश्विद्याले का नाम तिलकामान जी भागलपूर विश्विद्याले रखा गया और उनसे कई क्रांतिकारियों ने प्रेरना लेकर ही उनके नक्षे कदम पर चलने की कसम खाई जिसके हमारा देश आजाद हुआ और हम गुलामी की जंजीरों को तोड़कर आजाद भारत वर्ष में रह रहे हैं तिलकामांजी की जंदिवस के उसर पर हमें वीर शहीदों को जरूर याद करना चाहिए उन्होंने विश्व विद्याले के सर्वगीन विकास पर भी प्रकास डाला प्रतिकूलपति के अलावे कई पताधिकारियों ने भी वीर तिलकामांजी मूर्मू के विर्ता पर प्रकास डाला विश्यो विद्याले प्रशासनिक भावन में तिलकामाजी के जम दिवसकारी करम की दोरन विश्यो विद्याले के कुल सच्चु, रजिस्ट्रार, परिक्षा नियंतरक, सी, सी, डी, सी के अलावे सभी पतादीकारी ओं विश्यो विद्याले कर्मी मौजुत थे प्रशासनिक भावन में तिहास के स्वर नक्षरों में लिखा रहेगा, अच्छुसी की बात ये भी है कि भागलपूर तिलकामाजी विस्यो विद्याले में संथाली भावसा की पढ़ाई के बारे ममलग पहल किये हुए हैं, ये सुसर बैसी और इनका जो उने इस बिरानवे म ये भागलपूर विस्यो विद्याले का नाम तिलकामाजी भी रखा गया, ये बिहार सरकार की ये बहुत अच्छी पहल है, और ये और भी पहल है कि भागलपूर तिलकामाजी विस्यो विद्याले में संथाली भासा की पढ़ाई की भी बात चल रही है, ये विदान सामें इनका जो प्रेज़ना आई युवापिधी को कि हमारे रष्टाचार और कानून अगर मेरे विरूद है तो इस कानून को युवापिधी सही रष्टा में लाने के लिए उन प्रियास करेंगे। कर दो का माम में नहीं बहुत हैं। अरे एक अब या इसे वीडियो देखे जाएगो तैने का सब्सक्राइब कर लो तो रहां कंटा को बतन जरूर दबाना तब हमार वीडियो का नोटिपीकेशन सबसे पहले मिलेगा यहां वहां का देखा थो हम तुन का इकार नहीं जल्दी दबाओ